फाइनली आज भारी बारिश के कारण हमने हमारे घर को बना दिया है फ्लोटिंग हाउस। ऐसे ये बाकी सारे घर और बोट पानी पे तैर रहे हैं, वैसे ही हम हमारे घर को मोटर चालू कर देते हैं तो इसके पंख चालू हो जाते हैं और हमारा घर भी अब बाकी नाव की तरह पानी के ऊपर चल सकता है। यार बहुत ज़्यादा बोर हो रहा हूँ मैं, आज संडे है और छुट्टी के दिन मैं क्या करूँ, मुझे समझ ही नहीं आ रहा है। अब तो लगता है न्यूज़ ही देखना पड़ेगा। न्यूज़ में ही देखता है कोई बढ़िया सी मसालेदार खबर आ रही हो। क्या हमारे शहर का मौसम बिगड़ने वाला है और इतना ज़्यादा बिगड़ सकता है कि बाढ़ तक आ सकती, इसलिए जल्दी से जल्दी सबको बोला गया है कि शहर को छोड़कर भाग जाए। पर हमारे घर का क्या होगा? पिछली बार भी जब सुनामी आया था तो यार पूरा घर तहस नहस हो गया था, पूरा बर्बाद हो गया था। इतने पैसे लगवा के वापस से ये घर बनवाया, इस बार मैं इसको डूबने नहीं दे सकता। कुछ तो करना पड़ेगा यार, कुछ खतरनाक सोचना पड़ेगा जिससे मैं ये घर बच। लेकिन मैं क्या कर सकता हूँ? एक आइडिया आ रहा है भाई, एक काम कर सकता हूँ मैं। क्या मैं इस कहीं और ले जा सकता हूँ? मतलब अगर मैं पानी के ऊपर इसको फ्लैट करा दूँ तो ये घर नहीं डूब सकता और फ्लैट से बच। भाई ये ज़रूर कर सकते हैं। इसके राफ्ट मुझे पहले तो कुछ लकड़ियों की ज़रूरत है एक राफ्ट बनाने के लिए। लक तो मैं जुरासी पार्क से लाता हूँ, इसलिए मैं अपने कंस्ट्रक्शन साइट से ट्रेलर उधार के जा रहा हूँ थोड़ी देर के लिए, क्योंकि आज वैसे भी छुट्टी है, इसलिए मैं वहाँ पहुँच। हाँ रखा तो है, चलो भाई छुट्टी है तो कुछ तो काम आया, लेकिन मुझे लग रहा है बाकी सब तो भाग, तो ये कोई वापस लेने भी नहीं आएगा। अगर मैं इसको वहीं पर छोड़ दूं तो मेरे से कोई पूछेगा नहीं, लेकिन एक महीने बाद जब पानी सूख जाएगा तब ये लोग मेरे से आके पूछ, इसलिए चुपचाप से लेके इसको वापस रख। इसको चलाने के लिए भी एक अलग टैलेंट चाहिए यार, मतलब इतनी छोटी गाड़ी जो है ना उससे ये देख, इसके सामने से दिख नहीं रहा कि सामने से ट्रक आ रहा है। भाई आंख बंद करके चला रहा है। इस ट्रक को मेरे को सीधा चलाना है, पता नहीं क्यों ये ट्रक नाच रही है। अभी जुरासिक पार्क के अंदर भी जाना है, वो अलग टेंशन है यार। इतनी लंबी गाड़ी मुझे पीछे से मोड़ने के लानी, तो मैंने इसे कर दी अंदर, काफ़ी आसानी से कर दी। चलो चलो किसी अच्छे पेड़ वाले एरिया में चलते हैं और वहां चल के अपूर्ण लकड़ियां काटेंगे। दम लगा के हैशा, दम लगा के भाई हैशा, भाई बहुत ज़्यादा लकड़ियां काटनी है सच में। आज तो हाथ टाइट होने वाली है, लेकिन पूरा काम आज मैं नहीं करने वाला, लोगों को मैं काम दे दूंगा। इतनी लकड़ियां इकट्ठा कर ली है मैंने, मुझे लगता है ये काफ़ी रहेगी। इन्हीं को जोड़ जोड़ कर एक बड़ा सा राफ्ट जरूर बनाया जाएगा। चलते हैं अब अपने एयरपोर्ट की तरफ, बताता हूँ क्यों। पहले अपनी गाड़ी स्टार्ट करते हैं और निकलते हैं। तो मैं पहुँच चुका हूँ एयरपोर्ट। अभी जो वेयर हाउस है इसके अंदर ये लकड़ियाँ रखवा देता हूँ। अंदर मैंने इसलिए रखवा दी लकड़ियाँ क्योंकि यहाँ पर वो रैंप बनेगी, बाकी वर्कर लोग बनाएंगे और फिर लाकर उसे घर के अंदर रखेंगे। लेकिन मुझे इंतजाम करना पड़ेगा इस घर को हवा में उठाने का। अभी उसको बाद में करेंगे, अभी हमें इसके लिए नेक्स्ट चीज़ लगेगी जो कि है मोटर। मोटर चाहिए भाई, इससे क्या होगा, जो अपने हाउस है ना वो आगे बढ़ेगा। इसके लिए मोटर की ज़रूरत है, देखते हैं कहाँ मिलेगा। जल्दी से सर्च करता हूँ अपने फ़ोन में मोटर और देखते हैं। ओ मोटर, मोटर तो मेरे सामने है भाई, अभी जो सामने वाली बिल्डिंग है ना इसके ऊपर ही मोटर रखा है। आओ मैं ले आऊँगा, यही वाली बिल्डिंग है वो, इसके गेट से टॉप फ्लोर तक जाना पड़ेगा, तो अपनी गाड़ी मैं यहीं पर पार्क कर देता हूँ। तो चलते हैं इसके गेट से टॉप वाले फ्लोर पे।
Hour later.
Motor मिल चुकी है मुझे। यहाँ पर एक इलेक्ट्रिक मोटर है, दो पंखों वाली मोटर है जो कि घूमेगी। भाई पानी के अंदर समझ में आ, आ ही रहा होगा आपको, नाव की तरह चलने वाले हैं अपने घर को। तो मैंने तीनों मोटर भिजवा दी है अपने घर की तरफ। जो डिलीवरी वाले होते हैं ना वो लेके चले गए हैं। अब हमें जो घर है ना उसको हवा में उठाना है, इसके लिए ज़रूरत पड़ेगी एक हेलीकॉप्टर की। हेलीकॉप्टर लाता हूँ पहले मैं। हेलीकॉप्टर के नीचे एक रस्सी लगाएंगे, इसके लिए हमें जाना पड़ेगा हेलीपैड पे जो कि बिल्डिंग के ऊपर है, जिसके लिए मैं प्लेन से जाऊंगा और फिर हेलीकॉप्टर लाऊंगा। वो रखा हेलीकॉप्टर दिख गया है मुझे, बस वहां पे लैंड कराना है मेरे प्लेन को। तो मैं धीरे से जाऊंगा और जाके इधर प्लेन तो रुकेगा नहीं, मैं ही एग्जिट मार देता हूँ। क्या हुआ भाई, प्लीज़ सही गिरू मैं, सही गिरू मैं, बच गए। तो अब हेलीकॉप्टर उठते हैं और हैं अपनी मिशन पर, लेकिन बीच रास्ते में कॉल कर देता हूँ अपने वर्कर को जो कि मेरे बने थे और लेके आ जाएंगे, क्योंकि नीचे से तो वही लाएंगे। तो पहुंचते हैं अपने घर के ऊपर। I am ready. Helicopter के नीचे रस्सी, रस्सी के नीचे घर ऊपर उठा लिया मैंने, काफ़ी अच्छा उठा। भाई लोग जल्दी नीचे लाओ, जल्दी जल्दी करो, इसको नीचे लगा दो, बहुत ही बढ़िया। नीचे ला रहा हूँ, है ना, सेट कर दिया ना, सही है नहीं भाई, ओके। तो इसके नीचे रख दिया। फाइनली सारी चीज़ें हो तो गई थी, बट मौसम ख़राब हो गया और पानी भी गिरना चालू हो गया। अरे यार लगता है मौसम जल्दी बिगड़ने वाला है। मेरा फ्लोटिंग हाउस बिल्कुल रेडी है। काफ़ी अच्छी नींद आई यार, कल बहुत मेहनत कर ली थी ना, इसलिए चलो आज देखते हैं। तो साफ़ हो गया पूरा ये घर और नाव कैसे। अरे यार आ गया क्या अबे, लगता है पानी काफ़ी गिरा है भाई, पूरा बाढ़ आ चुकी है, रास्ते में पूरा पानी हो चुका है। वाह यार, यहाँ पर नाव ही नाव जा रही है। ये नाव पता नहीं कहाँ से बह के आ गई। घर भी किसी और ने भी फ्लोटिंग हाउस बना के रखा है, उसका घर अच्छा है इसलिए उसे बचाने के लिए किया होगा। ये दूसरी नाव जा रही एक और। यार भाई जो जो यहाँ पर थे ना सबने जुगाड़ लगाया है मेरी तरह। अब बारी अपनी हिलने की। चलो तो फिर मोटर चालू करते हैं। घर हमारा इससे पहले ढलने लगे, ये मोटर चालू कर दिया और हो गई। चलो मोटर वर्किंग सब रेडी है, चलते हैं, चालू करते हैं, घर आगे बढ़ाते हैं। तो मैं पहुंच चुका हूं घर के ऊपर। घर हमारा निकल चुका है अपनी सैर के लिए। और क्या जा रहा है भाई, क्या स्पीड है, मजा आ गया। अरे भाई क्या चल रहा है यार, मजा आ गया। अब हमारा घर नहीं डूब सकता है यार, कोई दिक्कत ही नहीं। कितना स्मूथ चल रहा है यार, क्या फ्लोटिंग हाउस बनाया है मैंने भाई। यहाँ से मुड़ के कोई सेफ जगह ढूंढनी पड़ेगी जहाँ पर हम लोग रुक सकते हैं। देखते हैं कहाँ जा सकते हैं। ओह अबे ये क्या हुआ, अरे यार ये क्या था रास्ते में, अरे नहीं नहीं, ओह अरे मेरा घर तो डूब जाएगा यार, नहीं क्या करूं क्या करूं, अरे नहीं मैं फिसल जाऊंगा, अटक गया मैं, यहाँ पे फंस गया यार।